बाबा जी दिव्य, अत्यंत सक्षम तांत्रिक, असाधारण व्यक्ति और हनुमान जी के भक्त थे। हम आपसे उनके प्रसिद्ध चमत्कार और सबक के बारे में बात करने जा रहे हैं। आशा है आपको पसंद आएगा। आप भगवान देखेंगे। एक दिन चर्च लेन में महाराज खुश मिजाज में थे और केवल मेरी माँ, मेरी पत्नी और मैं उनके तख्त के पास बैठे थे। उस माहौल में मेरी माँ ने उनसे पूछा, बाबा, मुझे भगवान दिखाओ। एक बार बाबा ने कहा, आप देखेंगे, तुम देखोगे, तुम देखोगे। मेरी माँ लंबे समय तक बीमार रही और बहुत कुछ सहा। जब उसका अंत हुआ तो हमने उसमें कई अद्भुत परिवर्तन देखे। उसके सारे कष्ट दूर हो गए और उसके चेहरे पर एक बड़ी शांति देखी गई। एक आकर्षक चमक ने उसे घेर लिया। जब वो इस आनंदमय अवस्था में थी, मैं प्रार्थना कक्ष में गया और राम दरबार, भगवान राम के दरबार का चित्र लाया, जिसकी वो प्रतिदिन पूजा करती थी और उसकी आंखों के सामने रख दिया। जैसे ही उसने उस पर नजरें गड़ा दी, उसने खुद को पार कर लिया। उसकी निगाह उस तस्वीर पर टिकी हुई थी और बिना पलक झपकाए उसे देखते ही वो मर गई। मेरी माँ के हर्षित चेहरे और उनकी आंखों में चमक ने हमें यह आभास दिया कि उन्होंने उस चित्र में भगवान को देखा है। हम सब विदाई का गम भूल गए और भावना से अभिभूत होकर राम नाम का जाप किया। यह घटना महाराज की महासमाधि के बाद हुई थी। सुरक्षा का एक छाता 1967 में बाबा के भक्त आरपी वैश्य बाबा के दर्शन करने के लिए कांची आए। उन्हें दिल्ली स्थानांतरित किया जा रहा था और उन्होंने बाबा से कहा कि वो अपना पद संभालने से पहले कश्मीर का दौरा करना चाहते हैं। जब वैश्य जा रहे थे तो बाबा ने उन्हें एक छाता दिया और कहा, इसे अपने पास रखो, वहाँ भारी बारिश हो रही है। वैश्य ने छाता लेने में झिझकते हुए कहा, मेरे पास घर पर छाता है, यह यहाँ आश्रम में कई लोगों की सेवा करेगा। बाबा ने उसकी एक न सुनी और फिर उसे अपने पास रखने को कहा। कश्मीर में रहने के दौरान वैश्य छाता लेकर चला गया। दिल्ली लौटने पर वे फिर से बाबा के दर्शन के लिए और छाता वापस करने के लिए कांची गए। उसे देखते ही बाबा ने कहा, तू छाता लौटाने आया है। बाबा ने तब कहा, इसे अपने पास रखो, यह तुम्हारे ऊपर एक सुरक्षात्मक छत्र होगा। वैश्य को बाबा का मतलब समझ नहीं आया, लेकिन वो छाता लेकर दिल्ली वापस चला गया। 1978 में बाबा की महासमाधि के पाँच साल बाद वैश्य को लखनऊ स्थानांतरित कर दिया गया और छतरी सहित अपना अतिरिक्त सामान दिल्ली में अपने घर पर छोड़ दिया। लखनऊ में उन्हें हृदय, लीवर और तिल्ली की परेशानी होने लगी।
बलरामपुर अस्पताल में जांच से पता चला कि उसकी तिल्ली तेरह सेंटीमीटर बढ़ गई थी, लेकिन डॉक्टरों ने उसके दिल की बीमारी के कारण ऑपरेशन की सलाह नहीं दी। चूंकि उनके पास लखनऊ में कोई अन्य उपचार विकल्प उपलब्ध नहीं था, वे और उनकी पत्नी दिल्ली में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान गए। वापस दिल्ली में वैश्य अपने घर से अस्पताल जाने के लिए तैयार हो रहा था कि तभी उसकी पत्नी ने वहां छाता पड़ा देखा। उसे यह विचार आया कि महाराज द्वारा उपहार में दिया गया छाता हमेशा अपने पास न रखने से वो बाबा की सुरक्षा से वंचित हो सकते थे। जून के गर्म महीने में श्रीमती वैश्य अपने पति को अस्पताल ले गईं और अपने तकिए के नीचे छाता छिपा दिया। वैश्य की एक बार फिर गहनता से जांच की गई। उसकी प्लीहा अभी भी तेरह सेंटीमीटर बड़ी हुई थी। डॉक्टरों ने उसे बताया कि उसे छह महीने तक अस्पताल में रहना होगा और वो मान गया कि उसकी हालत में तिल्ली का ऑपरेशन करना उचित नहीं है। इलाज को प्रभावित करने के लिए उन्हें दवाओं पर निर्भर रहना होगा। उन्होंने उससे कहा कि उसे महीने में एक बार एक विशेष गोली लेनी होगी जो 30 दिनों में उसकी तिल्ली को ढाई सेंटीमीटर कम कर देगी। उसी दिन उसने पहली गोली ली। अगली सुबह उसे इतना अच्छा लगा कि उसने डॉक्टर से अपनी तिल्ली की दोबारा जांच कराने को कहा। उसे उत्साहजनक शब्द कहते हुए डॉक्टर ने समझाया कि मापने की प्रक्रिया छह महीने के बाद दोहराई जाएगी, हर दिन नहीं। वैश्य इससे संतुष्ट नहीं हुआ और उसने अपनी पत्नी को मुख्य चिकित्सा अधीक्षक के पास इस अनुरोध के साथ भेज दिया कि उसकी तिल्ली की फिर से एक विशेष मामले के रूप में जांच की जाए। अधीक्षक ने इसे फिर से मापने का आदेश दिया और परिणामों से पता चला कि उसकी तिल्ली का आकार वास्तव में तेरह सेंटीमीटर कम हो गया था। चूंकि यह टैबलेट उतना प्रभावी नहीं था, इसलिए अचानक हुए बदलाव से डॉक्टर सभी चकित रह गए। जब उन्होंने वैश्य को अपना आश्चर्य व्यक्त किया, तो उन्होंने छाता निकाला और कहा, इसकी कृपा से। महाराज जी और चेचक दादा का भतीजा चेचक से मर रहा था और जाहिर तौर पर आखिरी क्षण आ गया था, क्योंकि शरीर को बिस्तर से फर्श पर ले जाया गया था। यह सुझाव दिया गया कि गंगा के पानी की एक बूंद, जिससे महाराज जी के पैर धोए गए थे, लड़के के गले में डाल दी जाए। जब यह किया गया तो लड़का उठ बैठा और अगले दिन तक चेचक चला गया था। उसी समय कई मील दूर पहाड़ियों में जहां सिद्धि मां महाराज जी के साथ थीं, अचानक महाराज जी ने अपने पूरे शरीर में ये धब्बे विकसित कर लिए। चूंकि चेचक अक्सर पहाड़ियों में नहीं देखा जाता था, इसलिए पहाड़ी लोग इससे परिचित नहीं थे कि यह कैसा दिखता है।
उन्होंने लोशन लिया और इसे एलर्जी के रूप में माना। अगले दिन तक धब्बे चले गए और महाराज जी ने कहा, वो अद्भुत लोशन था। वे धब्बे क्या हो सकते थे? मुझे किसी चीज़ से एलर्जी रही होगी। बहुत बाद में पता चला कि लड़के का इलाज और महाराज जी की एलर्जी का मेल हुआ। एक बीमारी, अलग इलाज। एक दिन बाबा सड़क के किनारे एक पैरापेट पर बैठे थे, तभी बालक नाम का एक साधु आया और उन्हें प्रणाम किया। बाबा ने बालक से कहा, क्या परेशानी है? बालक ने उसे बताया कि उसे पिछली शाम से पेट में दर्द हो रहा था। बाबा ने उन्हें लोटे, धातु के बर्तन से बचा हुआ कुछ पानी दिया जो उन्होंने धोते समय इस्तेमाल किया था। बालक ने इसे पी लिया और फिर बाबा ने उसे इधर उधर भगा दिया। कुछ ही देर में दर्द कम हो गया। उसी दिन पंडित मामा के पेट में भी दर्द हुआ। बाबा ने तुरंत उन्हें नैनीताल के रामसे अस्पताल में भर्ती कराया और दिन भर उनके स्वास्थ्य की जानकारी लेने के लिए अपने भक्तों को भेजा। एक भक्त ने बाबा से पंडित मामा से अलग व्यवहार करने का कारण पूछा। बालक के संदर्भ में बाबा ने कहा, जिस व्यक्ति की देखभाल करने वाला कोई नहीं है, ईश्वर उसका ध्यान रखता है। पंडित एक धनी व्यक्ति हैं। वो अच्छा इलाज चाहता है और दूसरों से भी उम्मीद करता है कि वो उसके लिए सहानुभूति व्यक्त करे। एक अच्छा डॉक्टर। एक दिन मद्रास में रहते हुए महाराज जी ने कहा, मैं एक अच्छे डॉक्टर को अपनी आंखें दिखाना चाहता हूँ। यहाँ अच्छा डॉक्टर कौन है? मैंने उसे बताया कि पास में ही एक स्पेशलिस्ट है। महाराज जी ने कहा, ठीक है, मैं उसे अपनी आंखें दिखाऊंगा। उस शाम मैंने पाया कि यह डॉक्टर शहर से बाहर था, इसलिए मैंने सुबह साढ़े दस बजे दूसरे विशेषज्ञ से मिलने का समय तय किया। जब मैंने महाराज जी को स्थिति के बारे में बताया, तो उन्होंने पूछा कि दूसरा डॉक्टर कौन है, और जब मैंने उनका नाम बताया तो महाराज जी ने कहा, नहीं, नहीं, मैं पहले डॉक्टर को देखना चाहता हूँ, दूसरे को नहीं। महाराज जी ने मुझे तीन दिन बाद उनके पास आने को कहा। यह एक लंबा समय था और मैं अधीर था। दो दिन बाद पहला डॉक्टर लौटा था, इसलिए मैंने महाराज जी के लिए अपॉइंटमेंट लिया। मैं उसे बताने के लिए तुरंत धर्मशाला, छात्रावास गया, लेकिन महाराज जी का सामान अभी ले जाया जा रहा था। जब मैंने उसे बताया कि डॉक्टर आया है, तो वह हंसा और कहा, आज मैं रामेश्वरम जा रहा हूँ। उसने मुझे अपने साथ जाने से मना कर दिया। लगभग एक महीने बाद बंबई के रास्ते में मैंने अपना चश्मा तोड़ दिया।
वहाँ एक विशेषज्ञ ने मेरे लिए नया चश्मा बनाया, लेकिन उन्हें लगाने के पाँच मिनट के भीतर ही मेरे सिर में तेज दर्द हो गया। विशेषज्ञ ने सब कुछ चेक किया और कहा कि वे सब ठीक हैं, लेकिन उन्हें इसकी आदत पड़ने में कुछ दिन लगेंगे। मैं मद्रास लौट आया, लेकिन मैं अभी भी कुछ क्षणों से अधिक समय तक उन चश्मे को नहीं लगा सका। मैंने उन्हें मद्रास के एक विशेषज्ञ को दिखाने का फैसला किया और सोचा कि मुझे किसके पास जाना चाहिए, पहला डॉक्टर या दूसरा। अब, दूसरा बहुत तेज और हमेशा उपलब्ध था, जबकि पहला बहुत व्यस्त था और उसे देखने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ता था। लेकिन मुझे याद आया कि महाराज जी ने क्या कहा था, इसलिए मैंने पहले वाले के साथ अपॉइंटमेंट लिया। जब मैंने अपने बेटे को बताया तो उसने चेकअप के लिए साथ आने को कहा। डॉक्टर ने मेरी आँखों का परीक्षण किया और पाया कि बॉम्बे के डॉक्टर ने जो नए चश्मे दिए थे, वे गलत नुस्खे थे। इसे ठीक किया गया। जब उन्होंने मेरे बेटे की आँखों की जांच की तो उन्होंने पाया कि कॉर्निया फटा हुआ था, तत्काल ऑपरेशन के लिए काफ़ी गंभीर। हालांकि वो कॉलेज में अपनी अंतिम परीक्षाओं से चूक गया, लेकिन मेरे बेटे की आंखें बच गईं। एक महीने पहले महाराज जी की लीला खेल इसी के बारे में थी। बाबा जी का दिल 1972 में बाबा जी ने एक बार शिकायत की थी कि उनके दिल में कुछ गड़बड़ है। यह दर्दनाक था और वो रात को सो नहीं सका। बेशक उसकी नींद का कोई सवाल ही नहीं था, वो पूरी रात जागता रहेगा चाहे बीमार हो या ना हो। किसी ने सुझाव दिया कि उन्हें नैनीताल के सिविल सर्जन डॉक्टर जोशी के पास ले जाया जाए। बाबा जी ने मेरी तरफ देखा और कहा, आज सुबह जोशी आ रहे हैं। वो एक भक्त था और कभी-कभी कैंची आता था और वास्तव में कहा था कि वो उस दिन आ रहा होगा। जब डॉक्टर जोशी ने कहानी सुनी तो उन्होंने कहा कि महाराज जी को नैनीताल के रामसे अस्पताल में परीक्षण के लिए आना चाहिए। अगले दिन भक्त बाबाजी को क्लिनिक ले गए जहां इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम मशीन रखी गई थी। सारी बातें मशीन के बारे में थी, यह कहाँ बनती है, कैसे बनती है, और बाबाजी यह देखना चाहते थे कि यह कैसे काम करता है। बीमारी या बीमारी की कोई बात नहीं हुई। परीक्षण किया गया था और कुछ भी गलत नहीं था। महाराज जी की महासमाधि लेने से पहले कांची में ऐसा ही एक नाटक रचा गया था।
दो दिनों तक सभी भक्त भ्रमित और परेशान थे क्योंकि ऐसा लग रहा था कि बाबाजी को दिल का दौरा पड़ा है, लेकिन डॉक्टर ने आकर कहा कि वह ठीक हैं। 9 सितंबर को जब बाबाजी ने कहा कि मैं चला जाऊंगा, तो इंदर ने पहले तो उन्हें रेलवे स्टेशन ले जाने से मना कर दिया क्योंकि बाबा की तबीयत ठीक नहीं थी। हालांकि बाबाजी ने जोर दिया और यह किया गया। जिस दिन उन्होंने समाधि ली, वे आगरा में अपने भक्त के पास गए, डॉक्टर, जिन्होंने उसकी जांच की और पाया कि सब कुछ, हृदय, नाड़ी, सब कुछ परिपूर्ण है। इसे कैसे समझाया जाए? भाग्य के रूप में 9 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को भूमिधर में एक अंधेरी शाम को ब्रह्मचारी बाबा सड़क किनारे मंदिर के बाहर आग लगाकर खुद को गर्म कर रहे थे। महाराजी अपनी कुटी में ध्यान में अकेले बैठे थे। लंबे, उलझे हुए बालों वाला एक पतला, कमजोर आदमी, जर्जर और फटे पुराने कपड़े पहने, ब्रह्मचारी जी के पास आकर चुपचाप बैठ गया। उसके हाथ पैर दोनों मुड़े हुए थे। ब्रह्मचारी उसकी ओर देख रहे थे, हर विवरण को ध्यान में रखते हुए। जब महाराजी चिल्लाते हुए बाहर आए, तुम आ गए, तुम आ गए, और आग के पास उनके साथ बैठ गए। चूंकि ब्रह्मचारी जी बाबा की सेवा में थे, इसलिए वे उठकर उनके पास खड़े हो गए। बाबा ने आगंतुक से पूछा, तुम कहाँ से आए हो और कहाँ जा रहे हो? उसने उत्तर दिया, मैं पीलीभीत से आया हूँ और मेरठ जा रहा हूँ। ब्रह्मचारी जी ने मन ही मन सोचा कि वे पीलीभीत से सीधे मेरठ जाने के बजाय भूमिधर क्यों आए थे। तभी बाबा ने पूछा, क्या प्रयोजन है? उन्होंने कहा, लाल बहादुर शास्त्री को प्रधानमंत्री बनाया जाना है। यह सुनकर ब्रह्मचारी हैरान रह गए, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू के जीवनकाल में शास्त्री को प्रधानमंत्री बनाने का सवाल ही नहीं था। बाबा ने फिर एक एक कर अपने भक्तों से पूछताछ की। बाबा ने जो पहला प्रश्न पूछा वो ब्रह्मचारी जी के बारे में था, जो उनके साथ खड़े थे। उस आदमी ने कहा, ब्रह्मचारी साधुओं के गुरु हैं। उस तरह के कई सवालों के बाद बाबा ने तुलाराम साह के बारे में पूछा, वो रामसे अस्पताल में बीमार पड़ा है, उसका क्या? भारी मन से उसने कहा, यह अच्छा नहीं है कि आप सभी को बचा लें। वो निश्चय आज से सातवें दिन मर जाएगा। बाबा तुरंत उठे और अपनी कुटी में लौट आए। अजनबी भी अपने रास्ते चला गया और तुरंत गायब हो गया। इस घटना के सातवें दिन 16 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को तुलाराम का निधन हो गया।
साधु ने शास्त्री जी के लिए कोई समय सीमा नहीं बताई, लेकिन वे डेढ़ साल बाद प्रधानमंत्री बने। आप गुस्से में क्यों थे? क्षमा सबसे बड़ा हथियार है, क्योंकि एक संत इतना सशस्त्र होता है कि वो अस्थिर होता है, वो तुरंत क्रोध छोड़ सकता है। neem karoli baba. एक बार एक युवक आया और महाराजी ने उससे पूछा कि वो कैसा है, और उसने कहा, ओह महाराज, मैंने क्रोध पर काबू पा लिया है। महाराजी ने कहा, ओह बहुत अच्छा, और उसकी स्तुति करते रहे। उस समय एक अन्य साथी उपस्थित था जो कई वर्षों से महाराजी को अपने घर आने के लिए कह रहा था, लेकिन महाराजी कभी नहीं आए क्योंकि लड़के के पिता साधुओं या संतों में विश्वास नहीं करते थे। लेकिन अब महाराजी ने इस लड़के की ओर रुख किया और कहा, क्या तुम अब भी चाहते हो कि मैं तुम्हारे घर आऊं? लड़के ने कहा, हाँ, लेकिन मुझे अपने पिता के साथ इसकी व्यवस्था करने दो। महाराजी ने कहा, जाओ और फिर हम सब आएंगे। यात्रा का मतलब यह होगा कि घर में सम्मान का स्थान महाराजी को दिया जाएगा, इसलिए पिता को कहीं और बैठना होगा। अंत में पूरी पार्टी चली गई और महाराजी लड़के के पिता के टकेट पर बैठ गए। तब महाराजी झुक गए और पिता की आंखों में देखा और कहा, आप एक महान संत हैं। लेकिन हिंदी में उन्होंने बहुत ही व्यक्तिगत रूप का इस्तेमाल किया, जिसका उपयोग आप केवल बहुत घनिष्ठ मित्रों और निचली जाति के लोगों के साथ करते हैं। तो यह वास्तव में बूढ़े पिता के लिए उस रूप का उपयोग करने का अपमान था। बूढ़ा परेशान हो गया, लेकिन उसने खुद को एक साथ रखा। थोड़ा समय बीत गया और महाराजी फिर झुक गए और कहा, आप एक महान संत हैं। इस समय तक पिता का चेहरा लाल हो गया था और वे काम करने लगे थे, लेकिन उन्होंने फिर भी नियंत्रण रखा। कुछ मिनट और बीत गए और महाराजी झुक गए और फिर वही बात कही। इस बार पिता ने इसे पूरी तरह से खो दिया। वो उठा और महाराजी पर चिल्लाने लगा, तुम संत नहीं हो। तुम बस अंदर आओ और लोगों का खाना खाओ, तुम उनके बिस्तर ले लो, और तुम एक नकली हो। इस बिंदु पर क्रोध पर काबू पाने वाले युवा साथी ने अपने पैरों पर छलांग लगाई, पिता को कॉलर से पकड़ लिया और उसे हिलाना शुरू कर दिया और कहा, चुप रहो, तुम नहीं जानते कि तुम किससे बात कर रहे हो। वो एक महान संत है। अगर तुम चुप नहीं हुए तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। इस पर महाराज जी उठे, इधर उधर देखा और कहा, क्या बात है, क्या बात है, क्या वे मुझे यहाँ नहीं चाहते? हमें जाना चाहिए, वे मुझे यहाँ नहीं चाहते। सो वह उठा और बाहर चलने लगा, और जब वो बाहर जा रहा था, तब वो उस जवान की ओर मुड़ा और कहा, क्रोध पर काबू पाना बहुत कठिन है।
कुछ महान संत क्रोध पर काबू नहीं पाते। साथी ने कहा, लेकिन महाराज, वो तुम्हें गाली दे रहा था। यह सही है, वो मुझे गाली दे रहा था। आप नाराज क्यों थे? दिल बदलना। एक रात श्रीमती कमला पांडे ने एक सपना देखा जिसमें उन्होंने महाराजी को सड़क किनारे एक घर के सामने वाले कमरे में तख्त पर बैठे देखा। वो दरवाजे से बाहर देख रहा था और कुछ युवक अश्लील फिल्मी गाने गाते हुए गुजर रहे थे। कमला जी, श्री माँ और श्रीजीवंती माँ भी कमरे में थीं और महाराज जी के सामने युवकों के अभद्र व्यवहार से परेशान दिखाई दीं। आगे उसने देखा कि बाबा ने उन युवकों को बुलाकर गीत गाने को कहा। उन्होंने आकर कबीर, मीरा और अन्य संतों के कई भक्ति गीत गाए। बाबा ने उनसे कहा, मैंने तुम्हें वही गीत गाने के लिए बुलाया था जो तुम गली में गा रहे थे। वे लज्जित हुए और सम्मान में हाथ जोड़कर कहा, बाबा, हम उन गीतों को भूल गए हैं और हम केवल इन भक्ति गीतों को जानते हैं। बाबा ने श्रीमती कमला की ओर मुंह फेर लिया और उनके कान में फुसफुसाए, मुझे कुछ नहीं पता। मैं सिर्फ दिल बदलना जानता हूँ। करुणा के लिए एक कीमत। एक सुबह बाबाजी कांची में अपने छोटे से कमरे में थे। एक साधु अपने आधा दर्जन शिष्यों के साथ बाबा के दर्शन के लिए आया। मैं उन्हें उनके कमरे में ले गया। उनके बैठने के बाद बाबाजी ने कहा, यह महंत दिग्विजयनाथ एक महान संत हैं। उनके चरणों में नमन। कोई दूसरा व्यक्ति आया तो बाबाजी ने उसे भी प्रणाम किया। बाबाजी मुस्कुराए और लोगों से कहा कि वे अपने पैर छूने के बजाय संत को नमन करें। लेकिन जब तीसरा आया और बाबाजी ने अपनी बात दोहराई तो महंत खड़े हो गए और बाबाजी के पैर पकड़कर उनकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, बाबा, आप हमारे सामने बैठे संतों के संत हैं और आप लोगों को मेरे पैर छू रहे हैं। मुझे एक संत के रूप में ले रहा है। संत को वही जान सकता है जो स्वयं संत हो, ऐसा ज्ञानियों ने कहा है। इसलिए हम बाबाजी महान संत को जानने का कोई दिखावा नहीं कर सकते, कम से कम अपनी बात तो कह ही नहीं सकते। भगवद गीता में हम सीखते हैं कि एक संत एक दोहरे व्यक्तित्व वाला व्यक्ति होता है, दिव्य और मानव। हम में से कई लोगों ने बाबाजी में मानव व्यक्ति को देखा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम उनमें दिव्य व्यक्ति को देखने का दावा कर सकते हैं। एक संत में दिव्य व्यक्ति मानव फ्रेम में घिरा हुआ है, लेकिन पूरी तरह से समान नहीं है। मानव का तल और परमात्मा का शीर्ष एक दूसरे से बहुत दूर खड़े हैं।
आंतरिक अंतरिक्ष में सह मिलन होता है और महान मनुष्यों में कुछ दैवीय गुण पूरी तरह से उनके मानवीय गुणों के साथ विलीन हो जाते हैं, मानव और परमात्मा के बीच के सभी भेदों को नष्ट कर देते हैं। मैं अपने अनुभव से बाबा के बारे में यह कह रहा हूँ, मैंने उन्हें उनका दिव्य मुकुट पहने हुए कभी नहीं देखा, लेकिन मैंने हमेशा उनके प्रेम और करुणा के दिव्य गुणों को देखा है। वो असहायों की पीड़ा को अपने ऊपर लेकर उनके कष्टों को कम करने के लिए हमेशा तैयार और सतर्क रहते थे। उनका शरीर रोगों का छत्ता बन गया। यह वो कीमत थी जो उसे अपनी करुणा और मदद करने की उसकी तत्परता के लिए चुकानी पड़ी थी। आपको कुछ त्याग करना होगा। एक बार एक माँ महाराजी के पास आई और बोली, महाराज, आप हमेशा सांसारिक बातों की बात करते हैं, कितने बच्चे, कितनी शिक्षा, कौन सी नौकरी, कितना पैसा। आप हमें ब्रह्म, निराकार के बारे में क्यों नहीं सिखाते? महाराजी ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ। माँ अपना काम करने के लिए कैंची से चली गई और जब नैनीताल के लिए आखिरी बस का समय था तो वो अपना प्रणाम कर रही थी और बस में जा रही थी। महाराजी ने उससे पूछा, अब क्या तुम जा रही हो? उसने कहा, हाँ, मुझे अपने परिवार की देखभाल करनी है, खाना बनाना है और सब कुछ। महाराजी ने कहा, सुनो, अभी मत जाओ। मैं तुम्हें ब्रह्म के बारे में बताता हूँ। तुम यहीं बैठो। उसने जोर देकर कहा कि उसे घर जाकर अपने परिवार की देखभाल करनी है। उन्होंने कहा, नहीं, नहीं, मैं तुम्हें ब्रह्म के बारे में बताता हूँ। तुम यहीं बैठो, आज घर मत जाओ। यह कैसे संभव है? मुझे जाना चाहिए, लेकिन पहले आप ब्रह्म चाहते थे और अब आप पूछते हैं कि यह कैसे संभव है। उसके जाने के बाद उसने मुझसे कहा, उसे देखो। पहले वो ब्रह्म की बात कर रही थी और अब वो घर के बारे में सोच रही है। एक व्यक्ति एक समय में दो काम नहीं कर सकता। ब्रह्म कोई चीज नहीं है, एक खिलौना है जिससे आप खेल सकते हैं। आपको कुछ त्याग करना होगा। उद्धरण चिन्ह। एक जीवन भर की तपस्या। मई की एक शाम बाबा चर्च लेन के लॉन में कुर्सी पर बैठे थे। इलाहाबाद हाईकोर्ट के जजों के कुछ परिवार उनके आसपास जमीन पर बैठे थे। मैं लॉन के दूसरी तरफ अकेला बैठा था। कुछ समय बीत गया और दो आदमी मेरे पास आकर खड़े हो गए। उनमें से एक ने वकील की तरह काला कोट पहना हुआ था और दूसरा धोती और कुर्ता की पारंपरिक भारतीय पोशाक में था। उन दोनों ने बाबा को प्रणाम किया, लेकिन उन्होंने उनकी ओर नहीं देखा। बाबा सिर झुकाकर बैठे रहे, अपने पास के भक्तों से बात करते रहे।
नवागंतुकों ने इस आशा में कुछ देर प्रतीक्षा की कि बाबा उनकी ओर अपनी दृष्टि घुमाएंगे, और अंत में वे चुपचाप बैठ गए। काला कोट पहने हुए आदमी अधीर लग रहा था। वो धोती कुर्ता पहने शख्स को जाने का इशारा कर रहा था। उसे इतना बेचैन देखकर उसका मित्र बाबा का ध्यान आकर्षित करने के लिए उठ खड़ा हुआ और कहा, महाराज, मैं अपने एक मित्र के साथ आया हूँ। वो संकट में है और आपका आशीर्वाद चाहता है। अपने दोस्त को खड़ा देख काले कोट वाला आदमी भी खड़ा हो गया। बाबा ने धोती कुर्ता पहने हुए आदमी से कहा, तुम वकील हो। वो आदमी राजी हो गया। तब बाबा ने काला कोट पहने हुए आदमी से कहा, तुम वकील नहीं हो। उसने सहमति में सिर हिलाया। सब लोग बाबा को मुग्ध दृष्टि से देखने लगे। बाबा ने सीधे उस आदमी से पूछा, तुम्हारी परेशानी क्या है? घबराकर उस व्यक्ति ने कोई उत्तर नहीं दिया। उनके वकील मित्र ने उनकी ओर से कहा, महाराज जी, वो एक हत्या के मामले में शामिल रहा है और पुलिस उसके पीछे है। बाबा ने काले कोट वाले व्यक्ति से पूछा, क्या तुमने हत्या नहीं की? अपने संक्षिप्त नकारात्मक उत्तर पर बाबा ने कठोरता से कहा, क्या हत्या में तुम्हारा हाथ नहीं था? फिर उसने सच कहा, हाँ महाराज। हालांकि हत्या का कोई विवरण नहीं दिया गया था, बाबा को सब पता था। उसने कहा, जिस आदमी की तुमने हत्या की वो बहुत ही सज्जन था। तुमने ऐसा क्यों किया? उस व्यक्ति ने विनम्रतापूर्वक उत्तर दिया, महाराज, वो मेरे रास्ते में एक ठोकर था। दुख और क्रोध के साथ बाबा फूट फूट कर बोले, उनके बच्चे अभी छोटे हैं, उनका लालन पालन कैसे होगा? पछतावे से भरकर उस व्यक्ति को शर्मिंदगी महसूस हुई और वो बाबा को कोई जवाब नहीं दे सका। बाबा ने उस व्यक्ति से कहा कि उसे परिवार की पूरी जिम्मेदारी लेकर और पत्नी और बच्चों की देखभाल सुनिश्चित करके आजीवन तपस्या करनी चाहिए। बाबा ने उसे वचन लेने के लिए कहा कि वो ऐसा करेगा। रोते हुए उस आदमी ने बाबा की आज्ञा के अनुसार करने का वादा किया। बाबा ने वकील से पूछा, मामला किसकी अदालत में चल रहा है? वकील ने एक मुस्लिम जज का नाम बताया। बाबा ने कहा, सब ठीक हो जाएगा। आदमी को कानून के न्याय से मुक्त करके महाराज ने सुनिश्चित किया कि परिवार की देखभाल की जाएगी। उस व्यक्ति ने सिर्फ जेल की सजा के बजाय परिवार की सेवा कर आजीवन तपस्या की। उसने अपने अपराध की भयावहता को महसूस किया और जीवन भर बड़े पश्चाताप का सामना किया। आत्मा का सम्मान। महाराज जी ने आत्मा की पवित्रता का सम्मान किया, चाहे कोई भी परंपरा या वंश हो। उन्होंने अपनी बार बार दोहराई जाने वाली टिप्पणी, सब एक, सभी एक।
सभी धर्म समान हैं, वे सभी भगवान की ओर ले जाते हैं। ईश्वर सबका है, वही लहू हम सब में बहता है, हाथ, पैर, दिल, सब एक ही हैं। कोई अंतर नहीं देखें, सभी समान देखें। यह व्यक्तिगत अंतर और कर्म द्वारा सिखाने के लिए धोखा है। सभी समान देखें। यदि आप अंतर देखते हैं तो आप भगवान को महसूस नहीं कर सकते। अपने भीतर प्यार को खोजना सीखें। एक मुस्लिम भक्त ने महाराज जी को अपने घर पर एक धार्मिक उत्सव में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया। सूफी गीत गाने और कुरान के पाठ सुनने के लिए पूरा परिवार और उनके कई दोस्त इकट्ठे हुए। कई मुस्लिम मुल्ला, पुजारी और विद्वान त्योहार में अनुष्ठान करने और शास्त्रों को पढ़ने के लिए शामिल हुए। जब महाराज जी पहुँचे, तो भक्त उन्हें विद्वानों के सामने सम्मान के स्थान पर ले गए। उन्होंने तुरंत अपना गाना बंद कर दिया और मेजबान से शिकायत की। उन्होंने कहा कि वे एक हिंदू की उपस्थिति में अनुष्ठान जारी नहीं रख सकते। महाराज जी ने मौखिक रूप से उन्हें उनके पूर्वाग्रह और संकीर्णता के लिए गाली दी। उन्होंने कुरान और कुछ महान सूफी कवि संतों से सभी धर्मों की एकता पर उद्धरण दिया। महाराज जी ने कुछ प्रसाद मांगा। जब वो लाया गया तो उसने विद्वानों को भोजन, मिठाई और धन वितरित किया। पुनः प्रसन्न होकर उन्होंने अपना नाम जप प्रारंभ किया। महाराज जी उनके साथ कई घंटों तक ला इलाहा इल्लल्लाहु गाते रहे। हर रूप में भगवान की पूजा करना सबसे अच्छा तरीका है। तुम्हें हर एक को स्वीकार करना चाहिए और उनमें यहोवा को देखना चाहिए। संत की और कोई आवश्यकता नहीं है। हर कोई मेरे चेहरे का प्रतिबिंब है। निस्वार्थ प्रेम सेवा यह पूछे जाने पर कि वो इतने बदमाशों, शरारती लोगों से क्यों घिरा हुआ है, महाराज जी ने कहा, केवल बीमार लोग ही डॉक्टर के पास आते हैं, और एक पुराने और भरोसेमंद पारिवारिक चिकित्सक की तरह महाराज जी अपने भक्तों के लिए दिन रात उपलब्ध थे, और उन्होंने घर पर फोन किया। इस प्रकार महाराज जी का अपना व्यवहार उस साधना के लिए एक आदर्श मॉडल था जिसे उन्होंने अपने भक्तों में सबसे अधिक प्रोत्साहित किया। निस्वार्थ प्रेमपूर्ण सेवा। अपने भक्तों के सबसे बड़े प्रतिशत की रचना करने वाले गृहस्थों के लिए महाराज जी ने आमतौर पर गंभीर तपस्या, न ही व्यापक ध्यान अभ्यास और न ही जटिल अनुष्ठानों को प्रोत्साहित किया। इसके बजाय उन्होंने हमें कर्म योग के लिए निर्देशित किया, जीवन को समर्पित सेवा के रूप में जीने के माध्यम से भगवान के पास आने का एक तरीका। इस तरह महाराज जी ने रामायण, भगवद गीता और बाइबल जैसे महान भक्ति साहित्य की शिक्षाओं को प्रतिबिंबित किया।
लेकिन महाराज जी ने स्पष्ट कर दिया कि केवल कड़ी मेहनत ही इस मामले का सार नहीं है, बल्कि यह परमेश्वर के स्मरण के साथ किया जाने वाला कार्य था, यानी ईश्वर की कृपा की उपस्थिति में प्रेम से किया गया कार्य। एक और चमत्कार, एक बार गंगा और यमुना नदियों के इलाहाबाद में विनाशकारी बाढ़ आई थी। बाढ़ इतनी विनाशकारी थी कि इलाहाबाद का किला भी क्षतिग्रस्त हो गया था। गंगा नदी के किनारे बने हनुमान मंदिर पर खतरा था कि पूरा मंदिर बह जाए। सभी पुजारी चिंतित थे। उन्होंने रक्षा मंत्री डॉक्टर काटजू से संपर्क किया, जो इलाहाबाद में थे। उन्होंने कहा, सेना क्या कर सकती है? अब केवल भगवान हनुमान ही मंदिर को बचा सकते हैं। neem karoli baba हनुमान हैं, वो यह कर सकता है। यह बात चल ही रही थी कि बाबा जी जीप में आ गए। वो चिल्लाया, क्या बात है, क्या बात है? सभी पुजारियों ने बाबा जी के पास जाकर मंदिर के लिए अपना डर। neem karoli baba ने नदी में जाकर अपनी हथेली में थोड़ा पानी लिया। उसने पानी की चुस्की ली और कहा, वो चला जाएगा, मैं चला जाऊंगा। तीन दिनों में गंगा नदी का पानी घट गया और मंदिर बच गया। ऐसे कई उदाहरण थे जब बाबा जी एक ही समय में अलग-अलग जगहों पर थे। यहाँ हम आपके साथ एक अनुभव साझा कर रहे हैं जब बाबा जी एक ही समय में अलग-अलग जगहों पर थे। एक और चमत्कार, यह घटना तब हुई जब भक्तों ने पंकी, यह कानपुर के पास, में एक नए हनुमान मंदिर का निर्माण पूरा कर लिया था। अपने आधिकारिक उद्घाटन समारोह के दौरान बाबाजी महाराज जी इलाहाबाद में थे। उन्होंने सभी से कहा था कि वो व्यक्तिगत रूप से समारोह में शामिल नहीं होंगे। पंकी में उद्घाटन समारोह की सुबह बाबाजी इलाहाबाद में अपने कमरे में गए और अपने परिचारक से कहा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं आज सो जाऊंगा। उसने अपने आप को एक कंबल से ढक लिया और बाहर से बंद कर दिया। अगले दिन कुछ भक्त पंकी में पूजा से प्रसाद बांटने के लिए इलाहाबाद आए। उन्होंने बताया कि सब कुछ सुचारू रूप से चला। यह रंगारंग पूजा थी और भंडारा का भी आयोजन किया गया था। उन्होंने यह भी बताया कि महाराज जी पंकी के कार्यक्रम में आए थे, हालांकि उन्होंने कहा वे नहीं आएंगे। इसने परिचारकों को आश्चर्यचकित कर दिया क्योंकि महाराज जी हर समय इलाहाबाद में थे। हालांकि श्रद्धालुओं ने बताया कि वो भी सात बजे से बारह बजे तक हनुमान मंदिर में पंकी में ही थे। प्रिय दर्शकों, हम चाहते हैं कि आपका समर्थन हमारे चैनल को आगे बढ़ाए। आपके सहयोग के बिना हम कुछ भी नहीं हैं। कृपया लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। हम आपके आभारी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।